जय हिंद दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Job FindeR में। देखिएगा आज की अपनी क्लास है ना बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। महत्वपूर्ण इसलिए होने वाली है क्योंकि आज मैं आपको कराने वाला हूं इस वीडियो में 30 प्रश्न सामान्य ज्ञान के। ये जो 30 प्रश्न है ना एसएससी जीडी के पेपर में पूछे जा चुके हैं, ये बात आपको याद रखना है। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि एसएससी जीडी का जो पेपर होता है ना, जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, ये बात आपको याद रखना है। इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखना, यानी अपना टेस्ट पूरा लगाना, आपको अच्छे से क्वेश्चन को जरूर समझना ताकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए, आप अच्छे से करके आओ। आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर साथ में बताते चलना है ताकि आपका साथ में डाउट क्लियर होता चले। तो चलिए आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में पूछा गया है, क्या पूछा गया? पूछा गया किस वर्ष में पूना समझौता पर हस्ताक्षर किए गए, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, राइट आंसर आपको बताना है। किस वर्ष में पूना समझौता पर हस्ताक्षर किए गए थे आपको बताना है। Option A 1924, option B 1926, option C 1930, option D 1932। तो राइट आंसर आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं जैसा कि आप देख सकते हो। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी 1932 में किए गए थे, ये बात आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर दो में पूछा गया है, देखिए क्या पूछा गया, पूछा गया नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने निम्नलिखित दलों में से किसकी स्थापना की थी। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको बताना है। राइट आंसर को option number B All India Forward Bloc की की थी, ये बात आपको याद रखना है। बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं कौन सा। क्वेश्चन नंबर तीन में पूछा गया है, देखिए पूछा गया है इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किसके द्वारा किया गया था। इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किसके द्वारा किया गया था ये आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको बताना है। राइट आंसर को option number A Mohan Singh के द्वारा, ये बात आपको याद रखना है। ए ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर चार में पूछा गया कौन सा अंतरिक्ष यात्री अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र में 340 दिन बिताकर वापस धरती को लौटा, ये आपको बताना है। तो कौन सा है ये आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उम्मीद है आप अच्छे से समझ सकते हैं क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर आपको बताना है। राइट आंसर का option number A Scott Kelly, A option right होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछा गया है, देखिए पूछा गया है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। तो आपको बताना है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है, ये आपको बताना है।
आंध्र प्रदेश में। सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर छह में पूछा गया उन्नीस सौ अट्ठानवे में पोखरण में भारत द्वारा किए गए परमाणु परीक्षण का कोड क्या था? ये आपको बताना है। क्या था कोड पूछा गया, आपको बताना है। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी ऑपरेशन शक्ति था। ये बात आपको याद रखना है। सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर सात में पूछा गया है, देखिए पूछा गया है क्वेश्चन नंबर सात है। देखिए क्वेश्चन नंबर सात में पूछा गया है निम्नलिखित गैसों में से शनि के वायुमंडल में ज़्यादातर कौन सी गैस होती है? आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को, तो आपको बताना है क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर बी हाइड्रोजन, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर आठ में पूछा गया है निम्न में से कौन सा ग्रह मानव द्वारा खोजा गया प्रथम ग्रह है? ये आपको बताना है। तो कौन सा है? राइट आंसर का ऑप्शन नंबर बी यूरेनस ग्रह है, आपको याद रखना है। बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर नौ में पूछा गया है ग्रहों की परिक्रमा पथ का आकार कैसा होता है? ग्रहों की परिक्रमा पथ का आकार कैसा होता है ये आपको बताना क्वेश्चन नंबर नौ में पूछा गया है। उम्मीद है आप अच्छे से क्वेश्चन को समझ सकते हैं। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी फैला हुआ वृत्त ऐसा होता है। ये बात आपको याद रखनी है। आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को। डी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर दस में पूछा गया है हमारे ग्रह धरती का नाम किस भाषा से उत्पन्न है? हमारे ग्रह धरती का नाम किस भाषा से उत्पन्न है ये आपको बताना है। अंग्रेजी भाषा से। सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में पूछा गया है, देखिए पूछा गया है निम्नलिखित में से किस ग्रह का आकार पृथ्वी के आकार के निकट है, ये आपको बताना है। आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को, राइट आंसर आपको बताना है। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर बी वीनस ग्रह का, ठीक है, बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर बारह में पूछा गया है ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर कौन सा है? आपको बताना। ऑस्ट्रेलिया का पूछा गया है सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर पूछा गया है, आपको बताना है। तो कौन सा है? सिडनी। बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर तेरह में पूछा गया है, देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है पाकिस्तान की राजधानी का नाम बताएं। पाकिस्तान की राजधानी का नाम आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तेरह में पूछा गया है, ये आपको बताना है। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर बी इस्लामाबाद है। बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर चौदह में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा इस समूह से संबंधित नहीं है? कौन से समूह से आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा इस समूह से संबंधित नहीं है, तो कौन सा नहीं है? आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को। राइट आंसर का option number B Sri Lanka. B option right होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में पूछा गया है किस भारतीय राज्य को पूर्ण डिजिटल राज्य घोषित कर दिया गया है?
आपको बताना है। तो किस भारतीय राज्य को पूर्ण डिजिटल घोषित राज्य कर दिया गया, ये आपको बताना है। केरल को कर दिया गया, सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 16 में पूछा गया आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष किया गया था? आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष किया गया था, ये आपको बताना है। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर बी 2012 में किया गया था, ये बात आपको याद रखना है। बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 17 में पूछा गया है अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता में निर्मित दुर्ग का नाम क्या था, ये आपको बताना है। तो क्या था? फोर्ट विलियम, आपको याद रखना है, आप समझ सकते हैं फोर्ट विलियम था, सी ऑप्शन राइट होगा। एक बार फिर से समझिए, मैं क्वेश्चन को रिपीट कर दे रहा हूँ। देखिए क्वेश्चन में पूछा गया है अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता में निर्मित दुर्ग का नाम क्या था, ये आपको बताना है। फोर्ट विलियम, ये आपको याद रखना है, आप समझ सकते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 18 में पूछा गया, देखिए पूछा गया है निम्न में से कौन सा भारत आने वाला पहला अंग्रेज जहाज था, यानी अंग्रेज जहाज कौन था भारत आने वाला निम्न में से पहला। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, आपको बताना है। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी होगा रेड ड्रैगन, आपको याद रखना है कौन सा था, रेड ड्रैगन का सी ऑप्शन राइट होगा। ठीक है, आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं कौन सा क्वेश्चन नंबर 19 में पूछा गया है भारत में डच का सबसे प्रारंभिक उपनिवेश कहाँ था, ये आपको बताना है कहाँ था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मसूलीपट्टनम, पुलीकट, सूरत, अहमदाबाद। तो मसूलीपट्टनम था, आपको याद रखना है। आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को, ए ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 20 में पूछा गया है, देखिए क्या पूछा गया, आपको अच्छे से क्वेश्चन को समझना है ताकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए, आप अच्छे से करके आओ। देखिए पूछा गया है अंग्रेज शासक चार्ल्स को किसकी राजकुमारी से विवाह करने के लिए मुंबई दहेज में दिया गया था, ये आपको बताना है। तो पुर्तगाल से, ठीक है, आपको याद रखना है, डी ऑप्शन राइट होगा। आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 21 में पूछा गया है भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज का श्रेय जाता है, किसे जाता है, ये आपको बताना है। भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज का श्रेय जाता है, किसे जाता है, तो ये जाता है पुर्तगालियों को, सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 22 में पूछा गया है पुर्तगाली यात्री वास्को डिगामा का कालीकट आने पर वह स्वागत करने वाले भारतीय राजा का नाम बताएं, तो क्या नाम था, ये आपको बताना है। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी जमोरिन, ठीक है, सी ऑप्शन राइट होगा। आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर तेईस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर तेईस में पूछा गया है, इतिहास के आरंभिक काल को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? आपको बताना है इतिहास के आरंभिक काल को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है। पुरा पाषाण काल कहा जाता है, ए ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर चौबीस में पूछा गया है, भीमबेटका गुफा किस राज्य में है? आपको बताना है तेलंगाना, कर्नाटक, उड़ीसा, मध्य प्रदेश। तो राइट आंसर आपको बताना है भीमबेटका गुफा किस राज्य में है, तो मध्य प्रदेश में, डी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस में पूछा गया है, देखिए पूछा गया है किस काल युग में पत्थर के औजार सबसे पहले बनाए गए थे? किस काल में बनाए गए थे पत्थर के औजार सबसे पहले, ये आपको बताना है। ये बनाए गए थे पुरापाषाण काल में, बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में पूछा गया है सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां थीं, कैसी थीं, ये आपको बताना है। सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां कैसी थीं, ये आपको बताना है। चौड़ी और सीधी थी ना, ए ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है? तो कौन सी सभ्यता है अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है, ये आपको बताना है। सिंधु घाटी सभ्यता, ए ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में पूछा गया है, देखिए पूछा गया है, क्या पूछा गया है आपको अच्छे से क्वेश्चन को समझना। पूछा गया है सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है, आपको बताना है। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि पूछी गई है तो आपको बताना है अज्ञात है, ठीक है, सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर उनतीस में पूछा गया है जिस संविधान सभा द्वारा जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियम किया गया अधिनियम किया गया उसके सदस्य कौन थे, कौन थे आपको बताना है। विभिन्न प्रांतों के विधानसभाओं के द्वारा निर्वाचित, ठीक है, आपको याद रखना है, बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर तीस है और अपनी वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। उम्मीद है आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो क्वेश्चन नंबर तीस में पूछा गया भारत एक डैश है, तो क्या है ये आपको बताना है। लोकतंत्र है अपना, ये बात आपको याद रखना है, बी ऑप्शन राइट होगा। उम्मीद है आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया है सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करेंगे। चैनल पर पहली बार हैं यानी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।